Hello everyone, welcome back to my channel PK Kala. Friends, आज के वीडियो में हम देखेंगे शॉर्ट वॉवल साउंड और लॉन्ग वॉवल साउंड में डिफरेंस। अगर हमें बच्चों को किसी वर्ड को रीड करवाना है तो उसे आइडेंटिफाई करना कैसे आए कि ये वर्ड जो है शॉर्ट वॉवल साउंड से हम प्रोनाउंस करेंगे या लॉन्ग वॉवल साउंड से प्रोनाउंस करेंगे, ये दोनों में डिफरेंस, ये चीज़ मैं आज इस वीडियो में क्लियर करूँगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है। और वीडियो आपको अगर मेरा पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। फ्रेंड्स, वैसे वॉवल्स की दो तरह की साउंड होती हैं, शॉर्ट वॉवल साउंड और लॉन्ग वॉवल साउंड। जब बच्चे नर्सरी क्लास में होते हैं तो इन वॉवल्स को उन्हें कैसे रीड आउट कराया जाता है? ए, ए, ई, अ, अ। तो ये हो गया हमारा शॉर्ट वॉवल साउंड। और लॉन्ग वॉवल साउंड कैसे पढ़ाते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू, मतलब लेटर का नेम इटसेल्फ। जैसे ये ए है तो ए को हम ए ही पढ़ेंगे, ई को ई और आई को आई और ओ को हम ओ ही पढ़ेंगे और यू को हम पढ़ेंगे यू। तो ये हमारा हो गया लॉन्ग साउंड। और शॉर्ट वॉवल मैंने क्या बताया? ए, ए, ई, अ, अ, इस तरह से। तो चलिए हम जैसे कुछ वर्ड्स लेंगे। अब हम शॉर्ट वॉवल साउंड के सबसे पहले हम लेंगे तो बच्चा इन्हें कैसे रीड आउट करेगा, ये मैंने सपोज लिखा बैट, तो इसे बच्चा कैसे पढ़ेगा? ब, ए, ट। तो ए का साउंड इसमें क्या आ रहा है? वॉवल है इसमें। बैट जो वर्ड मैंने लिखा है इसमें ए जो है वॉवल है, मतलब ए को मैंने क्या पढ़ा? ब, एट, ए पढ़ा मतलब, तो ये क्या हो गया? शॉर्ट वॉवल। इसी तरह से मैंने सपोज यहाँ लिखा लेट वर्ड, तो इसमें यहाँ बच्चे को, बच्चे ने क्या पढ़ा? जब बच्चे को शॉर्ट वॉवल पता है तो वो इस वर्ड को, लेट वर्ड को भी शॉर्ट वॉवल साउंड के थ्रू पढ़ना स्टार्ट करेगा, जैसे कि ल, ए, ट, अ, तो ये कोई वर्ड नहीं बनेगा। इसको हम क्या पढ़ेंगे? हम लेट। ए को हमने, ए और जो ई है ये दोनों वॉवल्स हैं, इनको हमने ना तो ए को हमने ए प्रोनाउंस किया, ना ई को हमने ए प्रोनाउंस किया, सिंपली हमने लेट पढ़ा, L A T E late. यहाँ देखिए शॉर्ट वॉवल में यहाँ मैंने कोई वर्ड लिखा क्लॉक, तो यहाँ बच्चा कैसे पढ़ेगा? क ल आ क, क्लॉक। क्या प्रोनाउंस हो रहा है? ओ जो है वॉवल है तो आ, इसे हमने शॉर्ट वॉवल प्रोनाउंस किया। अब यहाँ पर मैंने कोई वर्ड लिया जैसे होम, तो इसमें हमने क्या पढ़ा? ह आ नहीं पढ़ेगा बच्चा, इसे ओ पढ़ेगा, मतलब जो लेटर का नेम है उसी तरह से प्रोनाउंस करेगा home, H O M E, home, not harm. Harm तो नहीं पढ़ रहा ये, होम, इसे हम पढ़ेंगे होम। तो ये लॉन्ग वोवल साउंड में आ गया वर्ड, और ये वाला वर्ड जो क्लॉक लिखा है मैंने ये शॉर्ट वोवल साउंड में। इसी तरह से एक वर्ड और मैं लिखवाती हूँ आपको, मैंने सपोज लिखा लॉक, ल आ, आ हम क्या प्रोनाउंस करने हैं? Short vowel sound. और यहाँ हमने वर्ड लिखा एक people, P E O P L E. इसमें देखिए वॉवल आ रहे हैं, ई ओ आ रहा है यहाँ पे, इधर भी ई आ रहा है, तो हमने इसको सिंपल पी ई को पढ़ा, हमने एह नहीं पढ़ा। ई का फोनिक साउंड क्या होता है? एह। तो हमने इसे एह ना पढ़ के हमने सिंपली ई पढ़ा, पीपल। तो ये हमारा क्या हो गया? Long vowel sound. जैसा लेटर का नेम है उसी तरह से हमने ये रीड आउट किया। अब हम आते हैं जो हम जैसे बुक में कुछ वर्ड पढ़ना बच्चों को सिखाते हैं तो उसमें बच्चा कैसे फाइंड आउट करेगा कि इस वर्ड में जो वॉवल्स आ रहे हैं कि उन वॉवल्स को शॉर्ट वॉवल साउंड के थ्रू पढ़ना है हमें या लॉन्ग वॉवल साउंड के थ्रू रीड आउट करना है। इसके कुछ रूल्स होते हैं, थ्री रूल्स होते हैं। चलिए अब हम वो रूल्स देखते हैं। सबसे पहले हम फ्रेंड्स करेंगे शॉर्ट वॉवल साउंड। किसी वर्ड के अंदर अगर कोई वॉवल होगा तो उसे बच्चे को हमने कैसे प्रोनाउंस कराना है, मतलब शॉर्ट वॉवल साउंड के बारे में बता रही हूँ पहले। सिंपली जो जैसे स्मॉल वर्ड्स होते हैं, छोटे छोटे वर्ड्स होते हैं, स्मॉल वर्ड्स होते हैं, जैसे कि कोई थ्री लेटर वर्ड ले लिया हमने, जैसे हमने लिखा कैट, रैट, हैट, हैन, ऐसे इनमें तीनों चारों वर्ड्स में वॉवल्स आ रहे हैं। तो जब यहाँ पर किसी वर्ड में जो थ्री लेटर का वर्ड होगा, अगर उसके अंदर कोई एक सिंगल वॉवल आएगा तो उसे हम कैसे रीड आउट करेंगे? शॉर्ट वॉवल साउंड के थ्रू। किसके थ्रू? शॉर्ट वॉवल साउंड के थ्रू हम रीड आउट करेंगे उस वर्ड को। जैसे ये कैट लिखा मैंने, तो कैट के अंदर ए जो है वो सिंगल ए की वॉवल आ रहा है, तो इसे हमने कैसे रीड आउट किया? क एट कैट, र एट रैट, ह एट हैट। शॉर्ट साउंड के थ्रू हम रीड आउट करेंगे, और या इन्हें हम CVC Words भी कह सकते हैं। और CVC Words के बारे में मैं अच्छा सा वीडियो बना चुकी हूँ ऑलरेडी चैनल पे कि CVC Words क्या होते हैं, उनकी वर्कशीट्स कैसे बनानी है, ये सब मैं ऑलरेडी चैनल पर बना चुकी हूँ। उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए, ये अब हो गया हमारा शॉर्ट वॉवल साउंड जहाँ पर सिंगल वॉवल होगा। क्या होगा? Single vowel. ये सारे वर्ड्स जो मैंने लिखवाए हैं, four words, cat, rat, hat, hen, इनमें सिंगल वॉवल है तो इन्हें हम शॉर्ट वॉवल साउंड के थ्रू रीड आउट करेंगे। अब हम देखते हैं rule number two. Rule number two में क्या होगा फ्रेंड्स, जिस वर्ड के अंदर लास्ट में, लास्ट में ई पर वो एंड हो रहा होगा वर्ड, एंड हो रहा होगा वो वर्ड, तो उसे हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे? लॉन्ग वॉवल साउंड के थ्रू, लॉन्ग वॉवल साउंड लेकर चलेंगे। जैसे सपोज हमने वर्ड लिखे यहाँ पे लेट, शेयर, केयर, राइट। तो यहाँ पर देखिए ये जो वर्ड लिखे हैं मैंने यहाँ पे लेट लिखा है, लेट में जो है ई जो है, ई जो है वो लास्ट में आ रहा है और ये वॉवल भी है, तो इसे हमने कैसे प्रोनाउंस करेंगे? लॉन्ग वॉवल साउंड के थ्रू। लॉन्ग वॉवल साउंड क्या बताया था मैंने? लेटर नेम इटसेल्फ, मतलब जो लेटर है उसका जो नाम है सिंपली हमें वैसे ही रीड आउट करना है, लेट। अब शेयर लिखा हमने, शेयर में देखिए ई पर वर्ड जो है वो एंड हो रहा है, तो हमने इसे सिंपली लॉन्ग वॉवल साउंड के थ्रू ही प्रोनाउंस करना है, शेयर। इसी तरह से केयर, राइट। तो अब रूल नंबर थर्ड पे आते हैं। रूल नंबर थ्री क्या कहता है? इसमें भी जैसे जहाँ पर टू वॉवल्स एक साथ आ रहे हैं, जैसे कि ए आई आ गया या ओ ए आ गया या ई ए आ गया, ये दो वॉवल्स हैं, तो हमें क्या करना है? लॉन्ग वॉवल साउंड यूज करना है। कौन सा साउंड यूज करना है? Long vowel sound. अब इसके कुछ वर्ड देखते हैं हम, जैसे ट्रेन, रेन, ऑयल, राइट। और एक और वर्ड लेते हैं हम जैसे टी, एक और वर्ड देखते हैं हम प्लेन। अब ये जितने भी मैंने यहाँ पर वर्ड लिखे हैं इनमें आप देखिए ध्यान से, सभी वर्ड्स में ट्रेन के अंदर दो वॉवल्स आ रहे हैं ए और आई, रेन के अंदर भी दो वॉवल्स हैं, ऑयल के अंदर भी, टी और प्लेन, ये सारे वर्ड्स के अंदर टू टू वॉवल्स आ रहे हैं, मतलब इन वर्ड्स को हम लॉन्ग वॉवल साउंड के थ्रू ही प्रोनाउंस करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ इस रूल के अंदर, जैसे हम जब ट्रेन हमने प्रोनाउंस करवाना है बच्चे को, तो ए और आई दो वॉवल एक साथ आ रहे हैं, एक के बाद एक आ रहे हैं बैक टू बैक, तो हमें क्या करना है, जो फर्स्ट वाला वॉवल जो होगा उसके नेम से हमें वर्ड को प्रोनाउंस करना है, और आई जो है मतलब जो पीछे वाला वॉवल है उसके नेम से हमें प्रोनाउंस नहीं करना। जैसे कि ट्र एन, आई साइलेंट रहेगा। ऐसे ही रेन, रेन में ए को हम प्रोनाउंस करेंगे, आई को हम साइलेंट रखेंगे। रेन, ऑयल, आई नहीं पढ़ा हमने, ओ पढ़ा, ऑयल। टी, टी ई पढ़ा, ए को हमने साइलेंट रख दिया, टी। प्लेन, प्लेन के अंदर ए हमने रीड आउट किया और आई को हमने साइलेंट रखा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने थ्री रूल्स देखे शॉर्ट वॉवल साउंड और लॉन्ग वॉवल साउंड में, कि हमें वर्ड को जब हमें बच्चे को पढ़ना सिखाना है तो वो कैसे ध्यान रखेगा कि इस वर्ड को हमें शॉर्ट वॉवल साउंड से पढ़ना है या लॉन्ग वॉवल साउंड से। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो ये बहुत अच्छा लगा होगा, बच्चों के लिए हेल्पफुल लगा होगा। तो आप भी बच्चों को स्टार्टिंग से ही इस तरह से वर्ड रीड आउट करना सिखाएं और जिससे कि उन्हें बुक रीडिंग में बहुत हेल्प मिलेगी।
सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना, शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं हम तब तक और अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ में। Till then bye bye and take care.